ये मुंबई की वर्ली सीट है और यहाँ से aditya thackeray वर्सेस milind deora हो रहा है। तो aditya thackeray के लिए जीतना ज़रूरी है कि देवड़ा के लिए?
milind deora बहुत सीजन लीडर हैं और अपनी बातों के बेबाक राय रखने के लिए भी काफ़ी जाने जाते रहे कि जो शरद पवार साहब थे उन्होंने उनको उद्धव को समझाया कि आप इतनी कम उम्र के जो है व्यक्ति को अपनी पार्टी का जो है रिप्रेजेंटेटिव बनाते हुए चीफ मिनिस्टर नहीं बना।
जी। जी।
तो हो सकता है अगर सरकार उस स्थिति में आती तो हो सकता है उसके बाद वो अपनी लिगेसी ट्रांसफ़र कर देते कि साहब मैं नहीं, कुछ दिनों बाद जो है aditya thackeray को चीफ मिनिस्टर बना दिया जाए।
हम्म।
सत्ता में आने के लिए, कुर्सी पाने के लिए इस तरह की बात कर रहे हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं, उस इमेज को डाइल्यूट कर रहे हैं, ये सब चीज़ें चीज़ें डिस्कशन में आई, आपने भी पढ़ी।
हम्म। नमस्कार, पोलपंच में आपका फिर से स्वागत है। मैं आपके साथ हूं नरेश होशियारी। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में जिस तरीके से टिकट बांटे गए हैं, जिस तरीके से उम्मीदवारों को टिकट दिए गए हैं, उससे लग रहा है कि महाराष्ट्र में आने वाला चुनाव बड़ा दिलचस्प होने वाला है। खास तौर पर कुछ ऐसी सीटें हैं जहां पर बड़े-बड़े दिग्गजों का सीधे-सीधे मुकाबला है, उनकी साख की लड़ाई है, क्योंकि अगर एक भी आदमी हार गया तो दूसरी पार्टी की साख बढ़ जाएगी, अगर दूसरी पार्टी हारती है तो पहली वाली पार्टी की साख बढ़ जाएगी। और इसमें सबसे बड़ा नाम है aditya thackeray का, और aditya thackeray के खिलाफ शिंदे गुट ने एक ऐसा उम्मीदवार उतार दिया है जो aditya thackeray की राह को रोक भी सकता है। अगर aditya thackeray जीतते हैं तो वो सामने वाले यानी milind deora उनके खिलाफ लड़ रहे हैं चुनाव, वो शिंदे के गुट से हैं सर, शिंदे की शिवसेना से हैं।
जी हाँ, जी हाँ।
अगर वो जीत गए तो उधर का पलड़ा उनको भारी नुकसान हो सकता है। तो ऐसी कौन सी सीटें हैं जहां पर इस वक्त दिलचस्प लड़ाई है और बीजेपी के और शिवसेना, uddhav thackeray की शिवसेना किस तरीके से चुनाव मैदान में है, सो बातचीत करेंगे। बातचीत करने के लिए मेरे साथ अरुण चौबे सर हैं रोजाना की तरह। तो सर, सबसे पहले बातचीत इसी सीट से करते हैं। ये मुंबई की वर्ली सीट है और यहाँ से aditya thackeray वर्सेस milind deora हो रहा है। तो aditya thackeray के लिए जीतना जरूरी है कि देवड़ा के लिए? सबसे पहले यही करते हैं।
देखिए, इंटरेस्टिंग तो है ही है, क्योंकि जो ये सीट है बिल्कुल अब नाक की लड़ाई, नाक की लड़ाई की तरह होगी, क्योंकि aditya thackeray जो है, क्योंकि uddhav thackeray चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, aditya thackeray चुनाव लड़ रहे हैं, तो जाहिर सी बात उनको किसी तरह से जो है उस लिगेसी को आगे रखने के लिए जो आ, सेना की यूबीटीसी उद्धव बाल ठाकरे के जो फैक्शन है उसमें इस समय सबसे चर्चित आने वाले समय के लिए भी एक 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 तरह से देखा जाए तो राह तय होगी।
जी। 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 जी, जी, जी। हम्म।
तो ये सीट बहुत क्रूशल हो गई है। आपने milind deora की बात कही, milind deora बहुत सीजन लीडर हैं और अपनी बातों के बेबाक राय रखने के लिए भी काफ़ी जाने जाते रहे।
जी।
इसी वजह से वो आपने देखा होगा जब वो कांग्रेस में थे तो कांग्रेस में थे तो उन्होंने बहुत बोल्ड क्वेश्चंस एक तरह से देखा जाए तो राहुल गांधी के सामने भी पोच किए कुछ मुद्दों पर।
हम्म। जी, जी।
तो वही एक कारण था जिसकी वजह से वो कांग्रेस में असहज हो गए और उनको छोड़ना पड़ा।
हम्म।
वो राज्यसभा मेंबर हैं अभी और उनको जो है शिंदे गुट के साथ ज्वाइन करके वो चुनाव लड़ रहे हैं।
जी।
उनके पीछे एक पॉलिटिकल लिगेसी है। उनके पिताजी मिलिंद milind deora के पिताजी जो थे मुरली देवरा, मुरली देवरा कांग्रेस के बहुत बड़े नेता थे।
जी। जी।
उस सीट है मुंबई साउथ लोकसभा कंस्टिट्यूंसी से वो लगातार चार बार वहाँ के एमपी रहे।
जी। हम्म।
तो उनके पीछे एक रिच लिगेसी है।
हम्म।
वहीं वहीं आप देख रहे हैं कि जो ये ठाकरे साहब हैं, जो aditya thackeray, उनके पास में एक एक जो हिंदुत्व वोट बैंक और और बाला साहब की लिगेसी है।
जी। बिल्कुल सर, आपको आपको ध्यान होगा कि जब महाविकास अघाड़ी नहीं बना था और जब बातचीत चल रही थी इन तीनों में, तो सबसे पहले उद्धव गुट ने मुख्यमंत्री का जो चेहरा था वो aditya thackeray के रूप में आगे करना चाह रहे थे। वो सीधे सीधे aditya thackeray को पिछले चुनाव में मुख्यमंत्री बनाना चाहते थे, लेकिन जब इनका गठबंधन हुआ तो गठबंधन में उद्धव को उन्होंने कहा कि uddhav thackeray बनेंगे तो हम तभी साथ आएंगे, इस तरह की बातें चली थी।
ये इसलिए था कि क्योंकि उस समय कहा जा रहा था कि एक तो एक्सपीरियंस का ना होना, कम उम्र का होना, तो उसमें कहा जाता है, खबरें ऐसी हैं कि जो शरद पवार साहब थे उन्होंने उनको, उद्धव को समझाया कि आप इतनी कम उम्र के जो है व्यक्ति को अपनी पार्टी का जो है रिप्रेजेंटेटिव बनाते हुए चीफ मिनिस्टर नहीं बना सकते हैं।
जी। जी। लेकिन क्या सर इस बार भी वही कोशिश कर रहे हैं उद्धव की अपने बेटे को चीफ मिनिस्टर के लिए के तौर पर मैदान में उतार रहे हैं?
नहीं, इस बार तो आपने देखा होगा कि सेना की तरफ से पूरी की पूरी तरह से एक कवायद चल रही थी उनके लीडरशिप की तरफ से, क्योंकि uddhav thackeray को एक मुख्यमंत्री का चेहरा बना दिया जाए।
जी।
अगर वो इस इस समय मुख्यमंत्री का चेहरा बन जाते तो हो सकता है अगर सरकार उस स्थिति में आती तो हो सकता है उसके बाद वो अपनी लिगेसी ट्रांसफ़र कर देते कि साहब मैं नहीं, कुछ दिनों बाद जो है aditya thackeray को चीफ मिनिस्टर बना दिया जाए, इस तरह की बात वो कह सकते थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन ऐसा ऐसी कोई स्थिति बनी नहीं। आपने देखा कि जिस तरह से एमवीए महाविकास अघाड़ी में लीडरशिप को लेकर जिस तरह से घमासान हुआ, बहुत सारी चीज़ें बाहर नहीं आई, लेकिन आपने देखा होगा कि uddhav thackeray को भी दो दो घंटे इंतजार करना पड़ा, उन्हें वहाँ से दिल्ली भी आना पड़ा।
जी। जी। जी जी जी।
तो
बीजेपी ने खुद फायदा भी उठाया उसका, लगातार कहा कि जो शेर बनकर जाते थे अब देखो इंतजार कर रहे हैं बाहर।
हाँ, तो वो बाहर इंतजार कर रहे हैं। वो जो लिगेसी हुआ करती थी उनके पास में बाला साहब ठाकरे की, उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह तो लग ही गया कि आप सिर्फ कुछ सत्ता में आने के लिए, कुर्सी पाने के लिए इस तरह की बात कर रहे हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं, उस इमेज को डाइल्यूट कर रहे हैं।
जी। हम्म।
ये सब चीज़ें चीज़ें डिस्कशन में आई, आपने भी पढ़ी। उसमें कहना यह है कि वो उन्होंने उतनी कोशिश की, लेकिन उसके बाद भी जिस तरह से कांग्रेस और साथ में शरद पवार जी का फैक्शन है, उन लोगों ने जिस तरह से हार्ड बार्गेनिंग की है लोकसभा उसके लिए, माफ़ कीजिएगा असेंबली इलेक्शन के लिए, तो उस हार्ड बार्गेनिंग में जो है जिसका एज ज़्यादा होगा वो वो इलेक्शन के बाद ही तय हो पाएगा कि साहब जिसके पास ज़्यादा सीट होगी वही मुख्यमंत्री का चेहरा होगा।
जी। जी। हम्म। लेकिन सर कांग्रेस ने हरियाणा चुनाव हारा कांग्रेस, उसके बाद उन्होंने जम्मू कश्मीर में भी उन्होंने इस बार उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा, उसके बावजूद भी कांग्रेस ने अच्छी खासी सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार लिए हैं।
जी।
करीब करीब 99 सीट्स पर तो प्रत्याशी उतार लिए हैं, उनको मिल रही है 99 सीटें।
देखिए, वो कांग्रेस किसी तरह से कोशिश कर रही कि 85 85 तो तीनों में बंटवारा हो गया, कुछ जो कंटेसियस सीट थी कि 10 के आसपास हम लोग अलाइज को दे देंगे, उसके बाद भी कुछ सीट बच रही थी, तो उसमें कांग्रेस की पूरी कोशिश है कि 100 प्लस सीट पे अपने कैंडिडेट उतारे जाएं, ताकि सबसे ज़्यादा उन लोग कैंडिडेट उतारे जाएं और सबसे ज़्यादा सीटों पर वो लोग जीतें।
जी। हम्म।
आप देखेंगे कि तीन अगर मेजर जो रीजन है, विदर्भ है, कोंकण है और और जो जो मराठवाड़ा रीजन है, तो उसमें आप देखेंगे कि कोंकण रीजन में तो शिवसेना ने सबसे ज़्यादा अपने टिकट कैंडिडेट उतारे हैं, वहीं विदर्भ रीजन में जो है कांग्रेस ने सबसे ज़्यादा कैंडिडेट अपने एमवीए अलायंस में उतारे हैं।
मराठवाड़ा रीजन। जी। हम्म।
तो और और इस तरह से जैसे आपस में चल रहा है कि लोगों ने अपने प्रभाव क्षेत्र में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, इसी वजह से विदर्भ में जो है कुछ सीटों पे, बारह सीटों पे जो अड़ा, अड़ा हुआ था मामला शिवसेना के साथ में कांग्रेस का, उसमें कांग्रेस ने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया।
जी। हम्म। जी।
और उसका उसका आपने देखा होगा कि आउटकम क्या हुआ। आउटकम ये हुआ कि शरद पवार की जो सत्तर के आसपास सीटें पाना चाह रहे थे, उनको जो है भी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन में उन्होंने जिस तरह से बार्गेनिंग की, नेगोशिएशन किया, उनको भी इक्वल फुटेज पे उनकी पार्टी भी खड़ी हो गई आके कांग्रेस के बराबर।
हम्म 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 जी जी जी।
तो तो राजनीति में अभी भी इसीलिए जब ये स्थिति नेगोशीट के नेगोशिएशन के दरमियान आ गई है, तो मुझे तो लगता है जब आप देखेंगे कि जो इलेक्शन का रिजल्ट आएगा और उसमें शरद पवार का अगर उनकी पार्टी का अगर बराबर बराबर रहता है तो वो क्यों नहीं, वो अपनी पार्टी के लिए चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट की बात करेंगे, ये भी तो हो सकता है।
और शरद पवार के नाम पर हामी भर सकते हैं क्योंकि तीनों पार्टियों के शरद पवार एक तरीके से मेंटोर की भूमिका निभा रहे हैं इस गठबंधन में।
ये आप कह सकते हैं क्योंकि आपको आपको आप तो उत्तराखंड से आते हैं, उस समय आपको याद होगा उत्तराखंड में जब कांग्रेस के लीडरशिप में लड़ाई चल रही थी तो सबसे सीनियर मोस्ट लीडर नारायण तिवारी हुआ करते, नारायण दत्त तिवारी हुआ कि उनको कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट के लिए उस उम्र में अस्सी प्लस की उम्र में उनको चीफ मिनिस्टर बना दिया गया था।
जी। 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 जी।
तो अगर ऐसी कोई राजनीति में कोई भी पॉसिबिलिटी हो सकती है, हो सकता है कि सब लोग कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट के लिए कि साहब शरद पवार ही चीफ मिनिस्टर बन जाएं फिर से एक बार, ये भी ये भी हो सकता है, लेकिन ये रिमोट पॉसिबिलिटी है, हम लोग जिस तरह की बात कर रहे हैं।
जी। हम्म।
लेकिन राजनीति जो है असीम संभावनाओं से भरा हुआ खेल है।
बिल्कुल सर, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि हमने शुरुआत जो की थी वर्ली सीट से की थी मुंबई की, तो aditya thackeray को जिस तरीके से उतारा है तो शिंदे की शिवसेना जो है उनका टारगेट यही है कि aditya thackeray को चुनाव हराना है ताकि इनका जो सीएम फेस है वही चुनाव हार जाए।
वो उसमें दूसरी देखिए, वो जो शिंदे की सेना है और और जो uddhav thackeray की सेना, उसमें वर्चस्व की लड़ाई लीगेसी को आगे बढ़ाने को है कि हम हमारी प्रतिबद्धता किसकी जो है बाला साहब ठाकरे की जो विचारधारा है उसको लेकर हम कौन लॉयल है।
हम्म। हम्म।
जाहिर सी बात है वो उनके पुत्र हैं, बाला साहब ठाकरे के जो उद्धव जी पुत्र हैं, तो उनके साथ में वो नेचुरल तरीके से आ जाती है वो लेगेसी।
सर, लोकसभा चुनाव में तो जनता ने बता दिया कि जो शिवसेना की असली लीगेसी है वो uddhav thackeray के पास है, लेकिन अभी विधानसभा चुनाव में किस तरीके से वोट मिलता है ShivSena UBT को, ये अब तय होगा इस वक्त।
देखिए वहाँ भी वहाँ भी आप देखेंगे तो जो अलायंस था उसमें किसी एक पार्टी को आप यूँ नहीं कह सकते, क्योंकि उनके साथ उस समय आपने देखा होगा कांग्रेस का वोट बैंक भी गया, तो सेना के साथ में कांग्रेस का वोट बैंक पर प्लस शरद पवार की जो एनसीपी थी उसका वोट बैंक उनके साथ में आना, तो ये भी एक कारगर।
जी। हम्म। हम्म।
आपने देखा होगा दस सीट पर शरद पवार जी लड़े, उनकी सेना लड़ी और स्ट्राइक रेट सबसे ज़्यादा था, आठ सीट वो जीते।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा ये कहना कि आइसोलेशन में जीत गए वो सिर्फ उसी लिगेसी को लेकर, ये भी सत्य नहीं है। उनके साथ में कांग्रेस, आपने देखा होगा लोकसभा में कांग्रेस के साथ में जो माइनॉरिटी का इन मास वोट गया प्लस दलित वोट बैंक गया उनके साथ में, तो ये सब सारे फैक्टर्स कांग्रेस के साथ मिलने की वजह से उनको फेवर किया।
हम्म। बिल्कुल सर, एक कॉम्बिनेशन इसमें ये भी आता है कि लोकसभा चुनाव में हमने देखा कि महाविकास अघाड़ी में एक चीज़ है कि शिवसेना ऐसी पार्टी है जिसकी विचारधारा ना एनसीपी से मिलती है ना कांग्रेस से मिलती है, तो ऐसे में उसको फ़ायदा इसलिए हो रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस की जो सीटें हैं, क्योंकि कांग्रेस का जो, की जो आइडियोलॉजी है उसके वोट बैंक प्लस बीजे जो शिवसेना की आइडियोलॉजी है, एक तो मराठी वोट है, दूसरा उनका हिंदुत्व है, ये जब मिल रहे हैं तो तब फायदा हो रहा है।
और
और उधर हम देख रहे हैं कि शिंदे की शिवसेना प्लस बीजेपी दोनों की विचारधारा एक ही है, उनका वोट बैंक भी एक तरीके का है। क्या ऐसा?
तो ये ये आइडियोलॉजिकल जो मैंने कहा ना कि आपने कोस बीजेपी ने भी कोशिश की कि जहाँ पर उनको सेना के कैंडिडेट, जो शिवसेना, जो एकनाथ शिंदे की सेना है उसके उसको वहीं पर वो ज़्यादा लोग लड़ा रहे हैं जहाँ पर कि uddhav thackeray की जो सेना लड़ रही है।
जी जी।
तो ये इसमें इसमें जो वर्चस्व की लड़ाई आती है और उसमें कौन बाजी मारेगा, कौन ज़्यादा लॉयल है, जैसे हम लोग बात कर चुके हैं कि साहब जो सेना में जो अनंत दीघे की लीगेसी हुआ करती थी उसको एकनाथ शिंदे ने इनहेरिट किया हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी वजह से आपने देखा जहाँ से वो लड़ रहे हैं उनके खिलाफ ShivSena UBT ने जो है उनके खिलाफ उनके भतीजे को लड़ा दिया, उनके साथ में एकनाथ शिंदे के खिलाफ में लड़ा दिया।
हम्म। जी।
इसी तरह से आपने देखा होगा कि जो राज ठाकरे की सेना है उन्होंने भी सौ से ज़्यादा कैंडिडेट उतार दिए हैं।
हम्म।
तो राज ठाकरे की सेना जो जहाँ जहाँ लड़ रही थी, जाहिर सी बात है वो उसमें कोशिश ये हो रही कि uddhav thackeray को ज़्यादा नुकसान हो।
हम्म हम्म
इसी वजह से मैं एक एक इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा कि माहिम एक सीट है मुंबई में, जहाँ से उनके अमित ठाकरे के, जो राज ठाकरे के लड़के हैं अमित ठाकरे, वो लड़ रहे हैं।
हम्म, जी। बेटे। जी।
और वहाँ पर आप देखेंगे कि वहाँ पर तीनों सेनाएं हैं, एक तरह से एमएनएस यानी वो भी सेना का ही पार्ट है, लिगेसी वही है, और एकनाथ शिंदे का भी कैंडिडेट है, और प्लस आप देखेंगे कि uddhav thackeray उनका भी कैंडिडेट है।
हम्म। जी। उद्धव की सेना का भी।
तो वहाँ एक डिबेट चल रही है अभी, अब पता नहीं कल आखिरी दिन है विड्रॉ करने का, कल क्या होता है नहीं कहा जा सकता, लेकिन एक दिन में अब ये डिबेट चल रही है कि एकनाथ शिंदे की जो बीजेपी के सीनियर लीडर्स का मानना है कि एकनाथ शिंदे को अपना कैंडिडेट विड्रॉ कर देना चाहिए, क्योंकि लोकसभा के दरमियान जो है राज ठाकरे ने अपने कैंडिडेट्स खड़े नहीं किए थे, तो एक तरह से उन्होंने बीजेपी और एकनाथ शिंदे की सेना को सपोर्ट किया था, यानी महायुति को एक तरह से सपोर्ट किया था।
जी। जी। जी जी। जी। हम्म।
तो उसमें मॉरल ऑब्लिगेशन है कि साहब उनके एटलीस्ट उनके बेटे की सीट पर जो है वहाँ से उनको हटा दिया जाए, क्योंकि आप देखेंगे कि वो, और दूसरी तरफ जो जो वहाँ पर जो माहिम का कैंडिडेट जो है, अदरवाइज़ वहाँ जो फ़ायदा यूबीटी को होता हुआ दिखता है, क्योंकि यूबीटी का मानना है कि उसमें कांग्रेस का वहाँ पर जो है काफ़ी कुछ वोट बैंक है।
हम्म। जी।
पिछली बार कांग्रेस का कैंडिडेट वहाँ से पंद्रह हज़ार से ऊपर का वोट बैंक,
एक तरीके से कांग्रेस, एनसीपी प्लस शिवसेना तीनों का वोट उनको मिल जाएगा।
हाँ, तो यूबीटी वहाँ पर फ़ायदे में हो जाएगी।
हम्म।
तो तो उद्धव की जो सेना का कैंडिडेट है वो उसके पास विनिंग एज दिख रहा है। इसी वजह से कहा जा रहा है कि जो है अमित ठाकरे के खिलाफ जो है एकनाथ शिंदे की सेना का कैंडिडेट हटा लिया जाए। तो वहाँ पर वर्ली सीट की आप बात नहीं करें, दूसरी ये सीट भी मुंबई में बहुत इंटरेस्टिंग हो गई है उस रीजन में, असेंबली इलेक्शन में, क्योंकि दोनों जो है किसी न किसी जो जो कहते हैं ना कि वो जो परिवार के एक तरह से देखा जाए तो लीगेसी को आगे बढ़ाने के लिए जो नई पीढ़ी आई है उसको रिप्रेजेंट करते हुए।
हम्म। हम्म। जी। सर, मुंबई की लगभग लगभग सीटों में मुझे ऐसा नज़र आता है कि जो उद्धव, जो हम महाविकास अघाड़ी है, वो तीन चीज़ों से वोट मांग रही है। एक तो हम देखते हैं कि कांग्रेस और एनसीपी की जो आइडियोलॉजी है उसका वोट उसको हर जगह से मिलेगा। साथ में जो कांग्रेस को अब तक जहाँ जहाँ जाते हैं हम कि हिंदुत्व के नाम पर बहुत कम वोट मिलता है, वो uddhav thackeray की शिवसेना उनको दिला रही है। तो ऐसे में उनका विनिंग एज जो है वो ज़्यादा नज़र आ रहा है।
देखिए, वो जो मुंबई की बात आपने कही तो कोंकण रीजन के साथ में हम लोग अब डिस्कशन कर चुके हैं उस पर कि कोंकण रीजन के पास तकरीबन 75 सीट का मामला है।
हम्म।
तो उसमें उसके साथ में जो एमएमडी जो मुंबई म्यूनिसिपल जो कॉरपोरेशन का एरिया, मुंबई जो मेट्रोपॉलि मेट्रोपॉलिटन एरिया का जो एरिया आता है, उसमें उसमें आप देखेंगे कि वहाँ शिवसेना डोमिनेट करती रही है और कोंकण रीजन से ही एक तरह से देखा जाए उधर ही से शिवसेना बहुत मुखर रूप से आगे बढ़ी।
जो महानगर क्षेत्र है, जी। हम्म। हम्म।
तो उस रीजन के साथ में देखते हुए जो है अगर कांग्रेस का भी वोट बैंक आता है तो वो वो जो रीजन पूरा का पूरा एक तरह से देखा जाए तो uddhav thackeray की सेना के पक्ष में जाता हुआ दिखाई पड़ता है।
हम्म।
अगर ये लोग कंसोलिडेटेड तरीके से पूरा का पूरा कांग्रेस का वोट भी ट्रांसफ़र हो जाए उनके साथ में, प्लस शरद पवार जी का जो जो उनकी उनका फैक्शन है, उनका प्रभाव क्षेत्र का आता है, तो वो एक विनिंग एज दिखाता है। लेकिन दूसरी तरफ आप देखेंगे कि उसी रीजन में बीजेपी भी काफ़ी पावरफुल रही है और एकनाथ शिंदे की सेना के के साथ में भी भाई एक तरह से प्रभाव क्षेत्र ही है शिवसेना का। तो इस समय जो विचारधारा में जो विचारधाराओं के बीच का जो क्लैश है वो बहुत इंटरेस्टिंग है।
हम्म। जी।
वो हम लोगों ने लोकसभा में भी देखा, लेकिन लोकसभा में जो पूरा का पूरा आपने देखा था जो नैरेटिव बन गया था, हम लोग कह रहे थे कि जो महाराष्ट्र एक स्विंग स्टेट है, बीजेपी के लिए कितना फेवर करेगा, वो स्विंग स्टेट था।
हम्म। हम्म।
उन्होंने जो है पूरी की पूरी तरह से जो है जो देखा जाए तो एमवीए की तरफ चले गए। तो अभी भी इस बार भी कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन चूंकि पार्टी लोकसभा के साथ में असेंबली को बिल्कुल पूरी तरह रिलेट नहीं कर सकते हैं, जैसा आपने हरियाणा में देखा, तो तो पार्टी वहाँ पर सत्ता में होते हुए भी, जो महायुति के जो अलायंस सत्ता में होते हुए भी, वो उसके पास कुछ न कुछ चीज़ें पॉजिटिव हैं, जो प्रो पीपल प्रोग्राम्स हैं, प्लस उन लोगों ने जो छोटे-छोटे सेगमेंट्स पे काम कर रहे हैं वो लोग लोकसभा के तुरंत बाद उन लोगों की तैयारी दूसरे ढंग की, उन लोगों ने आइडियल एक तरह से देखा जाए अपनी स्ट्रेटजी दूसरे ढंग से बना दी।
जी, जी। हम्म। जी, जी। जी। हम्म।
तो उन सब चीज़ों का जो जो एक तरह से देखा जाए तो वो छुपा हुआ एस्पेक्ट है।
हम्म। हम्म।
और तीसरी बात आ रही है, आप देख रहे होंगे कि इस समय जो संघ की बैठकें हुई हैं, जो जो अनुषांगिक संगठन है और खासकर संघ ने जो छोटी-छोटी सभाएं करनी शुरू की हैं, और नागपुर आप जानते हैं कि हेडक्वार्टर्स है, नागपुर हेडक्वार्टर्स है, तो उसमें जो नागपुर से जो मुंबई में ही नागपुर है तो आप जान ही रहे हैं कि मुंबई से सटा हुआ नागपुर, उस रीजन की जो वहाँ से देवेंद्र फडणवीस भी आते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो जो बीजेपी के साथ में ये पॉजिटिव एस्पेक्ट है जो संघ वाला, उसमें जो जो डोर टू डोर कन्वेसिंग और और मैन टू मैन जो मीटिंग हो जाती है लोगों के एक एक वोटर के साथ में, ये ये बहुत जो जो हिडन एस्पेक्ट है।
बिल्कुल सर, इसमें एक आखिरी सवाल, सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये है महायुति के लिए, क्यों महायुति में हम देखते हैं कि दो पार्टियां, शिंदे की शिवसेना और बीजेपी, तो एक ही विचारधारा की पार्टी है लगभग, लेकिन उसमें अजीत पवार की जो एनसीपी है वो थोड़ी सी उनसे उनकी काम करने का तरीका, उनका वोट बैंक थोड़ा अलग नज़र आता है।
जी।
तो वो बीजेपी और शिव शिंदे की शिवसेना को कितना फ़ायदा पहुंचाएगी एनसीपी का वोट इधर लाने में?
देखिए, आपने देखा होगा कि उनके जो है कैंडिडेट जो है तकरीबन 43 के आसपास जो है लोगों को लेकर अपनी तरफ आए थे।
जी। जी।
तभी सरकार में जो है एक तरह से बीजेपी ने एक एक चाल चली थी, उन्होंने एकनाथ शिंदे को भी बैलेंस कर दिया था, क्योंकि उतने ही नंबर 40 उनके थे तो 40-42 के आसपास जो है एमएलए उनके पास में आ गए, तो उन्होंने बैलेंस कर दिया था।
हम्म।
और इस समय सीट डिस्ट्रीब्यूशन, चूँकि लोकसभा में एनसीपी का वो अजीत पवार फैक्शन बहुत अच्छा नहीं कर पाया, तो थोड़ा सा उनके लिए दिक्कत हुई, लेकिन वो लोग भी ऑलमोस्ट उतनी ही सीट पर लड़ाई लड़ रहे हैं जो जो उन्होंने सीट भी अपनी जो 49 सीट्स के करीब उन्होंने जो अनाउंस कर दिया है, लिस्ट बना दी है, उसमें उनके लिए जो, और ख़ासकर आपने देखा बारामती से ही लड़ रहे हैं, और बारामती पे भी लिगेसी की लड़ाई हो रही, जो जो उनके ग्रैंड चिल्ड्रन हैं शरद पवार के, वो उनके खिलाफ लड़ रहे हैं।
49 सीट्स करीब उनको। हम्म। हम्म।
मैं नाम अभी देख के बताता हूँ, युगेंद्र पवार, युगेंद्र पवार और और उनके जो अजित पवार हैं, इनके बीच में लड़ाई हो रही है।
जी। हम्म।
और और उस लड़ाई को, परिवार की लड़ाई के बीच में जो राजनीतिक जो वर्चस्व की लड़ाई फंसी हुई है, उसमें इस बार कौन बाजी मारेगा।
हम्म।
पिछली बार तो आपने देखा कि लोकसभा इलेक्शन में इन्होंने अपनी पत्नी को लड़ाया था वहाँ से सुप्रिया सुले के खिलाफ में, तो सुप्रिया सुले तो सुप्रिया सुले लेकिन जीत गई वहाँ से, यानी शरद पवार का जो प्रभाव क्षेत्र वहाँ पर अभी भी बना हुआ है।
हम्म। जी। जी।
ऐसा
मतलब लोकसभा चुनाव में चाहे शिवसेना हो या एनसीपी हो, दोनों में उधर महाविकास आघाड़ी को फायदा हुआ था।
हाँ, उसका उसका पलड़ा भारी था।
जी।
उसमें दो फैक्टर मुख्य थे, आप जैसा कि मैंने कहा, एक तो विक्टिम कार्ड जो चल रहा था कि पीठ में छुरा भोंका गया, वो इमोशनल कार्ड चला।
जी।
दूसरा ये था कि जो जो कास्ट का कॉम्बिनेशन था उस समय लोकसभा के टाइम में, जो संविधान बचाओ दलितों के बीच में और और रिजर्वेशन ख़त्म करना, ये जो नैरेटिव बन गया था, ये नैरेटिव जो है कांग्रेस यानी एमवीए अलायंस जो है लोकसभा इलेक्शन में को भुनाने में कामयाब हुई थी, वो नैरेटिव भी अब ख़त्म हो चुका है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए कहा जा सकता है कि वो नैरेटिव जो उसकी तपिश थी वो ख़त्म हो चुकी है।
जी।
तो इस समय नए फैक्टर्स हैं असेंबली इलेक्शन में, लोकल लोकल चीज़ें हैं, लोकल जो जो मुद्दे हैं वो ज़्यादा प्रभावी होंगे।
हम्म।
उन ज़्यादातर लोकल मुद्दों को जो है जो सरकार ने, महायुति सरकार ने, उसने एड्रेस कर लिया है।
हम्म।
तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता कि किस तरफ होगा। और इसे भी आप देख रहे हैं कि कल लास्ट डेट है, कल तक जो है ज़्यादातर जो पार्टी, आज मैक्सिमम लोगों ने पर्चे भर दिए हैं, कल तक जो है ज़्यादातर लोग, कल तो आखिरी दिन है, उसके बाद फिर से फियर्स फाइट शुरू होगी कन्वेसिंग को लेकर, देखते हैं हम लोग।
जी। जी। बिल्कुल, तो देखिए महाराष्ट्र की जो लड़ाई है वो बेहद दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि महाराष्ट्र में सिर्फ दो पार्टियां आमने सामने नहीं है, बल्कि तीन, तीन पार्टियां एक और हैं, तीन पार्टियां मुख्य तौर पर छह पार्टियां हैं जिनके बीच लड़ाई है। और ये दो बड़े जो गठबंधन है महाराष्ट्र में, ये बहुत ही इस चुनाव को बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही दिलचस्प बनाते हैं। महाराष्ट्र में लगातार हम महाराष्ट्र चुनाव की चर्चा कर रहे हैं, हमने क्षेत्र वाइज भी इसकी चर्चा की। अब आप अगर महाराष्ट्र के वोटर हैं, आप महाराष्ट्र की राजनीति पर अगर दिलचस्पी रखते हैं तो महाराष्ट्र में किसका पलड़ा भारी आपको नजर आ रहा है, कमेंट कर ज़रूर बताएं। और हमें बताएं कि इस वक्त महाराष्ट्र में क्या चल रहा है, आपके इलाके में कौन सा उम्मीदवार जो है वो उसका चुनाव प्रचार तेज़ी चल रहा है, कौन सा उम्मीदवार पीछे है, आपका सर्वे क्या है, वो भी आप कमेंट कर बता सकते हैं। और रोजाना इसी तरीके से पॉलिटिकल डिस्कशन देखने के लिए बने रहिए पोल पंच के साथ और बने रहिए India.com के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।